नमस्कार दोस्तो हमारी यूट्यूब चैनल आयरविग्यान समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं हम नारियल तेल के कुछ ऐसे प्रयोग जिनें शायद आप नहीं जानते होंगे दोस्तो सदियों से नारियल के तेल का कही जगा पर इस्तिमाल किया जाता है एक तरह से ये आपकी स्किन के लिए काफी अच्छा होता है तो दोस्ते तरफ नारियल आपके स्वास्त के लिए भी काफी अच्छा होता है लेकिन नारियल के तेल के कुछ ऐसे प्रयोग हैं जिने शायद आप नहीं जानते होंगे तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि नारियल के तेल का प्रयोग आप अपने दैनिक जीवन में कैसी कर सकते हैं डाइपर रैशिस को आप दूर करने के लिए नारियल के तेल का इस्तिमाल कर सकते हैं बच्चों को अधिक देर तक डाइपर पहनाने के बाद उनकी तवचा पर रैशिस पढ़ जाते हैं यानि की रूखा पना जाता है तो उनसे बचाने के लिए आप नारील के तेल का इस्तिमाल कर सकते हैं बच्चों की स्किन पर यदि आप नारील का तेल अपलाई करेंगे तो आपको रैशिस की समस्या से काफी फाइदा मिलता है अगला है दोस्तो शेविंग क्रीम की जगा आप नारील के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं यदि आपके पास शेविंग क्रीम नहीं है और आप शेविंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आप तोचा को गीला करके उसके उपर नारील का तेल लगा सकते हैं और उसके उपर रिजर चला सकते हैं तो इससे आपकी shaving सही हो जाएगी और उसके बाद भी यदि आपकी skin सूखी है skin के लिए काफी अच्छा benefit करता है ये dry skin के लिए भी नारील का तेल काफी अच्छा होता है तो आप shaving में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तो नारील का तेल एक तरह से DO का काम करता है नारील के तेल के इस्तेमाल से आप पसीने की बद्वू को दूर कर सकते हैं पसीने को खतम कर सकते हैं अगला है दोस्तो ये sunscreen का काम करता है दोस्तो नारील के तेल में free radicals होते हैं जो त्वचा का लचीलापन बढ़ाते हैं नारियल के तेल को नियमेत रूप से अगर आप स्किन पर लगाते हैं तो इससे सूरज की रौशनी के कारण जो होने वाले दाग दब्बे होते हैं वो नहीं पढ़ते हैं यानि की कालापन नहीं आता है तो यही कारण है कि नारियल क तेल को तवचा के लिए भैतरी लोशन भी माना जाता है अगला है दोस्तो नारील का तेल भूग को कंट्रोल करता है नारील के तेल से आप बार बार भूग लगने की समस्या को शांत कर सकते हैं क्योंकि इसमें कार्बो हाइडरेट और कैलोरी अधिक होती है जो कि भूग को कं पिंपल्स के लिए काफी अच्छा होता है यदि आपके चेहरे पर पिंपल्स है या फिर पिंपल्स के कुछ दाग पड़ गए है तो उनको साफ करने के लिए रोज राज सोने से पहले थोड़ा सा नारील का पानी लगा ले ऐसा अगर आप रोज करते हैं तो चेहरे के हो जाते हैं और चेहरा बिल्कुल साफ हो जाता है और दमकने लगता है दोस्तों जड़ते बालो की जो समस्या है उसमें नारील का तेल काफी अच्छा काम करता है अगर आप नारील का तेल लगाते हैं तो इससे आपको जड़ते बालो के समस्या से काफी हद तक फाइदा मि कीजिए साथी साथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके धन्यवाद दोस्तों